हेलो फ्रेंट्स नमस्ते, रसल मोमी के मैं आपका बहुत स्वागत है, आज हम केसर मलाई कुल्फी बनाएंगे, तो देखे, तो इसके लिए क्या समगरे लिए, देखे, ये मैंने पॉन लिटर के करिब दोद लिया है, ये है मावा, छोटा आदा बॉल के करिब मावा है फ्रे ये घर की मलाई है, ये आदा बॉल के थोड़ा उपर है, ये सब माने एक ही साइज के बॉल लिए है और ये, पॉन बॉल के करिब ये शकर है, ये है केसर, जिसकी कटिंग कर लिए मैंने, और ये, ये कीसर सौरी, ये कैसर वाला दूध है, ये तो गरम दूध में केसर डिज कर लिए और इसमें थोड़ा सा आप यलो फूट कलर भी डाल सकते हैं और यह पिस्तिक ही कटिंग है यह है इलाइची इसे मैंने क्रेश कर लिया है तो इन सब को मिला के हम इस्पेशल केसर मलाई फुल्फी बनाएंगे तो देखिए मैं कैसे बनाती हूं फ्रेंज यह गरम करने रख़एंगे दूद हम इस तरह से हिलाते रहेंगे ताकि हमारे तली में नीचे लगे नहीं तो इस थोड़ा दूद में उबाला जाएगा फिर हम इसमें दूसरे इंग्रेडियन डालेंगे देखिए फ्रेंज अब हमारा यह दूर उबल रहा है आप देख सकते हैं और यह उबलते थोड़ा सा कम भी हो गया है इसे इस तरह से हम हिलाते रहेंगे कंटिनुस यह तो नीचे लग जाएगा थोड़ा गैस अब दीरे कर देती हूं इस दीरे कर दी मैंने अब इसके अंदर मैं यह मलाई डालूँगे यह जो मलाई है घर की यह मैं इसके अंदर इस तरीके से डाल देती हूं यह शाही कुलफी है इसलिए मैं इसमें मलाई मावा यह सब यूज में ले रही हूं तो यह बहुत ही टेस्टी बनेगी और आपको बहुत मस्त लगेगे फिर गया टेस्ट कर दी मैंने और इसके अंदर मैं यह मावा भी डालूँगे यह मावा भी डालूँगे इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाएगा शाही हो जाएगा फ्रंट मावा भी डाल दिया यह गज थोड़ी से टेस कर दी तोरी बेने और यह केसर वाला दूद पी डालेंगे थोड़ासा इसमासी केसर मैं बचा लेटीं गर्णिशिंग के लिए और यह केसर डाल दिया इसे हम continuous हिलाएंगे तैकि सारे इसमें डिजॉल हो जाएं, मलाई और मावा डिजॉल हो जाएंगे, तब हम इसमें शेकर डालेंगे, अभी मैं इसके अंदर ये पिस्ता डाल रही हूँ, थोड़ा सा मैं गार्निशिंग के लिए बचा लूँगे, और ये हिलाईची भी डाल ये भी, ये टेस्ट में बहुत अच्छी होती है, ये कुलफी, इसमें मावे का टेस्ट आता है, मास्ट एक्टम, ये स्पेशल मैं बना रही हूँ आपके लिए, जो आपने बहुत कम देखी होगी, इसे आप continuous हिलाएंगे, ताकि नीचे के तलिए होगे, ताकि नीचे के त आले में दूद लगे रहे हूँ, अब इसके अंदर हम ये शकर डालेंगे, इसकर आप अपने टेस्ट के एकोडिंग, अगर आप कम बसने तो, आप कम डालेंगे, क्योंकि मैंने इसमें मावा भी डाला है, तो थोड़ा कम डालेंगे तो भी चलेगा, इसे इस तरह से continuous हिलाएंगे, अब एक दो बाला जाएगा, तब हम गैस बन करतेंगे, अब हम गैस बन कर देते हैं, और इस दूद को अभी हम ठंडा होने देंगे, जब यह ठंडा हो जाएगा, तब हम इसे मोल्ड में डालेंगे, केसर मलाई कुल्फी कव, मैंने ठंडा कर दिया है, और इसे ठंडा करने के बाद में, हम इस तरह से मोल्ड में इसको जमा देंगे, मैंने एक दिन पहले यह कुल्फी बनाई थी, तो वैं आपको जमे वी खूल रही हूं, यह डिखिए चपक 9Wh, कितनी must लग रही है, यह मैंने एक दिन पहले जमाई थी तो मैं आपको बता रहे हूं इसको अब हम देमोल्ड कर लेंगे इस तरीके से मैं कट कर लेती हूं और मैं आपको बताती हूं देखे फ्रेंट्स यह कुल के कितने मुहत लग रही है आप देखेंगे इस तरह से कुल्फी डाल गिए मैंने इसके अंदर शर्विंग उसमें सर्विंग बॉल में डाल गिए तो हमारी कुल्फी देखें कितने मुहत लग रही है आप इसे खाये कि लाइए और चिल्ड सर्व किए जिए केसर मलाई कुल्फी बहुत मुहत लगेगी आपको और इसके उपर आप थोड़ा सा केसर से भी इस तरह से गार्डनेशिंग कर सकते हैं फ्रेंट्स बहुत ही मुहत लगेगी इस तरह से केसर डाल दिये थोड़ी से और थोड़ी से ये पिस्ते की कटिंग भी डाल दिये ये केसर मलाई कुल्फी आप बनाईए खाएए बहुत महत लगेगी और अगर मेरी रेसिप अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्स वर वाचिंग माई चैनल बाई